झारखंड में आदिवासी दिवस की धूम है। राज्य सरकार इसे महोत्सव के रूप में मना रही है, मगर विडंबना यह है कि जो ट्राइबल झारखंड की राजनीति के केंद्र बिंदु में हमेशा से रहते आए हैं, आज उसी की भाषा संकट में है। सरकार ने जनजातियों के लुप्त हो रहे भाषाओं को बचाने के लिए विश्वविद्यालय से लेकर राज्य स्तर पर संस्थान और विभाग खोल दिए हैं, मगर इन संस्थानों और विभागों में शिक्षक से लेकर आवश्यक संसाधनों की भारी कमी है। स्थिति की गंभीरता का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि रांची विश्वविद्यालय का क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा विभाग दम तोड़ रहा है। संयुक्त बिहार के समय 1980 में तत्कालीन मुख्यमंत्री जगन्नाथ मिश्र के कार्यकाल में पद्मश्री रामदयाल मुंडा के प्रयास से रांची विश्वविद्यालय में पाँच जनजातीय और चार क्षेत्रीय भाषा की पढ़ाई के लिए विभाग खोले गए।
देखिए, इस संस्थान में नौ भाषा की पढ़ाई होती है झारखंड की। पाँच जनजातीय भाषा की पढ़ाई होती है और चार क्षेत्रीय भाषा की पढ़ाई होती है। इनमें देखिए, एक जो पचपरगनिया क्षेत्रीय भाषा है, उसमें अभी तक कोई अस्थायी शिक्षक नहीं है। यह दुर्भाग्य है इस विभाग का कि अभी तक ये इस विभाग को स्थापना हुए बयालीस साल हो गए, लेकिन अस्थायी शिक्षक कम है और प्रोफेसर तो किसी भाषा में नहीं है।
बड़ा गौरवशाली इतिहास रहा है इसका। झारखंड आंदोलन में ठीक है जो अपना नाम लिखाना चाहे लिखा ले, जिनको जो पाना है पा ले, लेकिन बौद्धिक केंद्र रहा है ये झारखंड आंदोलन का। और यहीं से झारखंड आंदोलन के कई नेता, कई प्रणेता।
जनजातीय भाषा संरक्षण के लिए लंबे समय से बड़ी बड़ी बातें होती रही है, मगर सच्चाई सामने है। अनुबंध पर शिक्षण कार्य कर रही डॉक्टर देवयंती कहती हैं कि अन्य विषय के साथ जनजातीय भाषा के लिए भी नियुक्ति विज्ञापन निकलता रहा है, मगर अंतर यह है कि दूसरा विषय का हो जाता है और जनजातीय भाषा का किसी न किसी वजह से रोक दिया जाता है।
दुर्भाग्य तो हम छियानवे से देख रहे हैं सर। उन्नीस सौ छियानवे में इन भाषाओं में पहली बार पटना से पटना विश्वविद्यालय सेवा अनुदान आयोग की ओर से इसका इंटरव्यू बुलाया गया था। उस समय क्या हुआ सर, बाकी विषयों का रिजल्ट निकलता है, उस समय तो हम अविभाजित थे और सिर्फ जनजातीय भाषाओं का रिजल्ट को रोक दिया जाता है, जो आज तक वो ठंडे बस्ते में पड़ा हुआ है।
उच्च न्यायालय ने जो 31 जुलाई से पहले 31 जुलाई से पहले जो है रिजल्ट देने का देने के लिए कहा था, लेकिन आयोग की तरफ से अभी तक रिजल्ट नहीं दी गई है। ये सर बड़ा ही संदेहास्पद और दुर्भाग्य लगता है हमारे इन भाषाओं के लिए। फुल फ्लेज हम नहीं कर सकते।
बहरहाल शिक्षकों और संसाधनों की कमी को दूर किए बिना क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा का उन्नयन की बात सोचना बेमानी होगी। ऐसे में आवश्यकता इस बात की है कि ऐसे महत्वपूर्ण शैक्षणिक संस्थानों को सुदृढ़ करने का, जिससे आने वाला पीढ़ी भी आदिवासी सभ्यता संस्कृति को जान सके। कैमरा पर्सन परमानंद के साथ भुवन किशोर झा, ETV Bharat, रांची।